तो anshul jubli के OPPONENT Mike Breeden को UFC से निकाल दिया गया है। इवन दो वो अपनी फाइट UFC 294 में जीत गए, स्टिल उनको UFC से निकाल दिया गया है। ऐसा क्यों हुआ, क्या इसके पीछे के रीजन से, सब कुछ आपको बताऊंगा। साथ ही साथ UFC के लाइट वेट डिवीजन में अगला टाइटल शॉट किसको मिलेगा, ये भी काइंड ऑफ थोड़ा बहुत न्यूज़ निकल के आ रहा है उसके ऊपर कि charles oliveira की यहाँ पर फाइट कराई जा सकती है islam makhachev के ऊपर। एक फाइटर ने इसके ऊपर काफ़ी सारी डिटेल्स बताई है, काफ़ी क्रेडिबल सोर्स से इन्फॉर्मेशन आई है। सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा UFC और कॉम्बैट स्पोर्ट्स का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं UFC के लाइट वेट डिवीजन का। ये one of the most interesting division रहता है UFC का और हमेशा बात रहती है कि अगला टाइटल शॉट किसे मिलेगा, और स्पेशली इस टाइम पर islam makhachev एक बहुत ही डोमिनेंट विन स्ट्रीक पे चल रहे हैं, तो उनके लिए अगला चैलेंज कौन होने वाला है UFC के लाइट वेट डिवीजन में। अब देखिए, सबसे पहला नाम और सबसे जो क्रेडिबल नाम था वो charles oliveira था, उनको इंजुरी हो गई। बट यहाँ पर बहुत सारे लोगों का उस टाइम पे माना था कि अब शायद charles oliveira को चांस नहीं दिया जाएगा, बट यहाँ पर जस्टिन गेची जो लाइट वेट डिवीजन के ही फाइटर है, जस्टिन गेची ने अपने इंटरव्यू में ये बोला है कि UFC शायद से ट्राई कर रही है charles oliveira versus islam makhachev को वापस से बुक करने का, और उनका ये कहना है कि ये जब फाइट हो जाएगी तो अगले साल सितंबर तक का वो वेट कर सकते हैं और उसके बाद फिर islam makhachev versus Justin Gaethje या जो भी उस फाइट को जीतेगा उसको फिर जस्टिन गेची के साथ फाइट कराई जाएगी और वो वेट करने के लिए रेडी है। रोड मैप रिवील करा है जस्टिन गेची ने अपने इंटरव्यू में कि इसके बाद islam makhachev की एक फाइट होगी, वहां पर वो charles oliveira से फाइट करेंगे, फिर उस मैच के विनर से जस्टिन गेची की फाइट कराई जाएगी अगले साल अगस्त सितंबर के अराउंड। मेरा यहाँ पर पर्सनल ओपिनियन माने तो यहाँ पर ये चीज़ तो सही हो सकती है जो जस्टिन गेची यहाँ पर कह रहे हैं, क्योंकि लाइट वेट डिवीजन में अभी कोई ऑप्शन अवेलेबल है नहीं डेना वाइट के पास कि वो किसी के साथ फाइट करा सके। charles oliveira ही एक क्रेडिबल जो अपोनेंट कह सकते हैं, चैलेंजर हो सकता है, वो हो सकता है islam makhachev से फाइट करने के लिए, और एक वही है क्योंकि उसके अलावा आप देखोगे बेनील डारियुश वो पीछे आ गया, charles oliveira ने उसको ऑलरेडी हरा रखा है, जस्टिन गेची को ऑलरेडी हरा रखा है, तो charles oliveira ही यहाँ पर एक ऑप्शन बचता है। islam makhachev का ऊपर मूव करने का जो डिसीजन था वेल्टर वेट का, वो भी काइंड ऑफ होल्ड पे ही रह चुका है अभी। islam makhachev ने भी सामने से कोई डिमांड नहीं करी उस चीज़ की, और UFC उनको लाइट वेट डिवीजन में ही रखना चाह रही है क्योंकि ऐसे दो डिवीजन होल्ड अप हो जाते हैं अगर कोई डबल चैंपियन बनता है तो। अब देखने वाली बात होगी कि ये charles oliveira versus islam makhachev की फाइट होगी कब। अभी अभी रिसेंटली फाइट करा है islam makhachev ने, हालांकि ये कोई बहुत बड़ा फाइट नहीं था, कोई इसमें डैमेज वैमेज नहीं हुआ था islam makhachev को, तो हम एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एक अर्ली कमबैक ऑक्टागन के अंदर islam makhachev वापस आ सकते हैं। अब देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि अप्रैल के महीने से पहले अगर islam makhachev fight कर सकते हैं अगले साल 2024 में फर्स्ट क्वार्टर के अंदर ही, क्योंकि उसके बाद फिर रमदान का मंथ स्टार्ट हो जाता है, तो उस टाइम पर सारे मुस्लिम फाइटर्स इनएक्टिव हो जाते हैं, तो उस टाइम पर वो फाइट नहीं करते, तो मोस्ट प्रॉब्ली islam makhachev इससे पहले एक बार फाइट करना ज़रूर चाहेंगे।
और, और मुझे नहीं लगता कि islam makhachev एक लंबा ब्रेक लेने वाले हैं इस फाइट के बाद, हालांकि थोड़ा रेस्ट लेंगे but I don't think so बहुत लंबा ब्रेक होने वाला है। तो 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में हमको islam makhachev की फाइट देखने को मिल सकती है। आइए अब यहाँ पर फाइट करने की बात हो रही है तो anshul jubli के first UFC opponent Mike Breeden को UFC से निकाल दिया गया है और अब वो UFC के अंदर फाइट नहीं कर सकते। अब इसके पीछे के सारे रीजंस बताते हुए कि उनको क्यों निकाला गया, इवन दो वो विक्ट्री लेके आए थे, सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में बात करते हैं। जब से ये न्यूज आई है कल रात को कि Mike Breeden को हटा दिया गया है UFC से, उनको रिसाइन नहीं करा UFC ने, इसके पीछे काफी सारे मिक्स्ड रिएक्शंस आ रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि इंडिया वालों ने निकलवा दिया या anshul jubli ने निकलवा दिया, तो पहली चीज तो anshul jubli के कारण इसका इसका कोई रिलेशन नहीं है। नहीं बात यहाँ पर UFC ने Mike Breeden को क्यों निकाला, उनको वापस से साइन क्यों नहीं करा, इसके पीछे काफी सारे रीजन है। पहला रीजन तो यहाँ पर ऑब्वियस है, आप सबको पता ही होगा कि Mike Breeden एक थ्री फाइट की लूजिंग स्ट्रीक पे थे और ये उनकी लास्ट UFC fight थी जिसमें उन्होंने विक्ट्री ली, वो भी एकदम लास्ट में जाके एज आउट करके एक विक्ट्री ले ली, एक फ्लूक विन भी इसको कह सकते हैं। और भाई एक बार को अगर हम यहाँ पर लॉसेस को हटा भी दें तो फिर स्टिल यहाँ पर देखेंगे Mike Breeden कोई बहुत ज्यादा प्रोफेशनल फाइटर नहीं दिखा UFC को। ये anshul jubli वाली फाइट में आप देख सकते हो फोर पाउंड्स के अराउंड का उसने वेट मिस करा, जो कि एक बहुत बड़ा वेट कट होता है। और साथ ही साथ उसने यहाँ पर इस चीज का रीजन दिया कि उसको स्टाफ इन्फेक्शन हो रखा था जिसके कारण उसने वेट मिस करा। और ये यहाँ पर चलिए लेजिट रीजन है कि हाँ आपके पास इन्फेक्शन हो रखा था, आप कंट्रोल नहीं कर सकते थे और आपका वेट मिस हुआ। बट चीज यहाँ पर डेना वाइट से पूछी गई थी कि Mike Breeden के वेट मिस का कारण स्टाफ इन्फेक्शन था, तो डेना वाइट भी काफी गुस्सा हुआ था उस टाइम पर, क्योंकि आपको सारी इंजरीज अपनी खुद से रिवील करनी है कि हाँ मुझे स्टाफ इन्फेक्शन हो रखा है वगैरह वगैरह, ताकि UFC प्रिपेयर कर सके उस चीज़ के लिए। और ये Mike Breeden ने नहीं करा था। वो अगर पहले ही UFC को बता दे कि वो इस फाइट के लिए वेट नहीं बना पाते तो ये फाइट शायद पूरी तरीके से वेल्टर वेट में शिफ्ट कर दी जाती या एक कैच वेट फाइट बनाई जाती, जिससे anshul jubli को कोई डिसएडवांटेज नहीं होता। सी 294 के दिन वेन्स के टाइम पे काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो गई थी, ऐसा भी हो गया था कि फाइट कैंसिल हो सकती थी अगर डॉक्टर्स Mike Breeden को क्लियर नहीं करते तो। तो यहाँ पर UFC काफी सारे खराब पोजीशंस में फंस जाती है और ऐसे फाइटर्स के साथ UFC तुरंत कोना कर लेती है, उनको मतलब दूरी रखती है कि इससे जिससे मेन इवेंट और ऐसी हाई एंटिसिपेटेड फाइट्स को प्रॉब्लम में डाल देते हैं। उससे मेन रीजन से अनप्रोफेशनल एटीट्यूड जो Mike Breeden का है UFC की तरफ, उनके कारण ही उनको वापस से कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करा जा रहा है और उनका जो कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया उसके बाद उनको रीसाइनिंग नहीं मिल रही है UFC की तरफ से। क्योंकि आप देखिए UFC एक एंटरटेनमेंट कंपनी है, बहुत सारे जो नए फैंस आए उनको लगता है UFC एक कट्टर फाइटिंग कंपनी है, इसके अंदर फाइटर्स एकदम ऐसा फाइट करते हैं एक दूसरे को मारने के लिए जाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक एंटरटेनमेंट कंपनी है और जितने भी फाइटर्स यहाँ पे फाइट कर रहे हैं वो पैसे के लिए फाइट करते हैं, ये प्राइज फाइटिंग कहते हैं इसे। UFC को मतलब नहीं है कि आप कैसा परफॉर्म कर रहे हो, आप कैसे ट्रैश टॉकिंग कर रहे हो, क्या बोल रहे हो क्या नहीं बोल रहे हो, इससे UFC को मतलब नहीं है। UFC को मतलब है कि उनके इवेंट्स को आप खराब ना करो, आप ट्रैश टॉकिंग करो, आप जो करना है आपको फाइट के अंदर करो, लेकिन आप उनके इवेंट्स को खराब ना करें।
आप उनके फाइट्स को प्रॉब्लम में ना डालें। स्पेशली जो फाइटर्स के साथ बहुत हाई एंटिसिपेटेड फाइट लगी होती है उसमें फाइटर्स कोई वेट मिस करता है तो UFC काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो जाती है। अगर आपने मेरा चैनल फॉलो करा होगा तो मैंने कुछ महीने पहले वीडियो बनाया था कि हमज़ात चिमाएव से भी UFC नाराज़ हो गई थी, क्योंकि हमज़ात चिमाएव को यहाँ पर मेन इवेंट में डाल रखा था UFC ने और वहाँ पर उन्होंने आठ पाउंड से वेट मिस कर दिया था, जो कि एक बहुत अनप्रोफेशनल एटीट्यूड है और UFC को काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो गई थी UFC 276 इवेंट के कारण। तो भाई वो वेट मिस तो आपने करा ही करा, साथ ही साथ Mike Breeden ने अपनी इंजरी को छुपाया, जो स्टाफ इन्फेक्शन हो रखा था उसके बारे में UFC को बताया भी नहीं। तो अब इतनी सारी चीजें आप एक ही फाइट के अंदर कर दोगे और वो भी हाईली एंटिसिपेटेड फाइट के अंदर, और फिर एक्सपेक्ट करोगे कि आपका कॉन्ट्रैक्ट रीसाइन करेगी। भाई यही सारे मेन रीजन थे जिसके कारण Mike Breeden को यहाँ पर निकाला गया है UFC से, ना कि उन्होंने anshul jubli को हरा दिया या anshul jubli ने अपने कॉन्टैक्ट्स लगा के हटवा दिया, ऐसा कुछ भी नहीं होता। UFC अपनी एक इंडिपेंडेंट कंपनी है, डेना वाइट की जो मर्जी रहती है वो ही वो करता है। 90% ऑफ द टाइम यही चीजें होती है जो डेना वाइट चाहता है। आप इस चीज को लिख के ले लो। और अंदर ही अंदर सबको पता है कि उस फाइट के अंदर anshul jubli ज्यादा बेटर परफॉर्म कर रहे थे, वो एक ज्यादा बेटर फाइटर थे Mike Breeden के अगेंस्ट। बस वो एक फ्लूक विक्ट्री थी, इनएक्सपीरियंस था, जिसके कारण anshul jubli पूरे तीन राउंड तक अपने आप को पेस नहीं कर पाए और इनएक्सपीरियंस के कारण वो उस फाइट को हारे। स्टिल क्रेडिट्स दूंगा मैं Mike Breeden को, अच्छी फाइट करी, अच्छा कमबैक करा, अपना रेजिलियंस दिखाया, अपनी टफनेस दिखाई और I hope कि वो आगे भी जाके अच्छी तरीके से फाइट करते रहे और फ्यूचर में भी हम कभी उनको UFC के अंदर देख पाए। सारी डिटेल्स मैंने आप सबको बता दी। अब आप सबका क्या ओपिनियन है इस बारे में मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.